Assalam o Alaikum students, मैं हूं फार्मासिस्ट मोहम्मद मोहसिन ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम जैसा कि पहले पेपर पैटर्न डिस्कस कर रहे थे उसी तरह से पेपर पैटर्न ही डिस्कस कर रहे हैं फार्मेसी टेक्नीशियन पार्ट वन का और 2023 के मुताबिक। तो 2023 में पेपर पैटर्न क्या रहेगा फार्मेसी टेक्नीशियन का, जैसा कि पहले होता है उसी तरह से पेपर्स को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। एक डिवीजन, फर्स्ट डिवीज़न में थ्योरी के एग्ज़ाम्स होंगे, सेकंड डिवीज़न में प्रैक्टिकल्स के एग्ज़ाम्स लिए जाएंगे आप लोगों से। और थ्योरी के एग्ज़ाम्स की बात करें तो थ्योरी में आपके सब्जेक्ट्स को दो पेपर्स में डिवाइड किया गया है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपके सब्जेक्ट्स जो इंक्लूडेड हैं उनमें एनाटॉमी है, फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री। तो आपके चार सब्जेक्ट्स जो हैं वो पेपर वन में इंक्लूडेड हैं और बाकी के जो दो सब्जेक्ट्स हैं फार्माकोग्नोजी और फार्मास्यूटिक्स वन, ये पेपर टू के अंदर इंक्लूडेड हैं। और अगर इनके मार्क्स के डिवीज़न की बात करें तो थ्योरी के जो दो पेपर हैं उनमें से हर पेपर जो है वो 120 नंबर का है। पेपर वन भी 120 नंबर का है और पेपर टू भी 120 नंबर का है। और फर्दर मार्क्स की डिवीज़न देखें तो 120 नंबरों में से 60 नंबर के एमसीक्यूज़ आएंगे आपके पास और बाकी 60 नंबरों के शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस दिए जाते हैं फार्मेसी टेक्नीशियन के पेपर में। आप देखेंगे भी सही जब आप पेपर अटैम्प्ट करने जाएंगे इंशाल्लाह, तो पेपर के ऊपर लिखा हुआ है, ओल्ड पेपर भी अगर आप उठा कर देखें तो वहाँ शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस हैं, यानी कि आपको जो टॉपिक दिया गया आपने उस पर ऐसे लिखना है, लेकिन लॉन्ग नहीं, शॉर्ट ऐसे लिखना है। हर शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन पाँच नंबर का है तो आपने पाँच नंबर के अकॉर्डिंग जो है हर क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है। तो साठ एम सी क्यूज़ साठ नंबर के और बारह शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस होंगे, हर क्वेश्चन पाँच नंबर का है और बारह बनेंगे तो ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी मार्क्स के आपके शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन, सिक्सटी मार्क्स के M C Qs, total marks बन गए वन ट्वेंटी। अब हम देखते हैं कि आपके सब्जेक्ट में से हर सब्जेक्ट में से कितने एम सी क्यूज़ आएंगे और कितने short answer question, short ऐसे क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने होंगे। तो पेपर वन की बात करें, अगर पेपर वन में जैसा कि पहले बताया मैंने आपको एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री इंक्लूडेड हैं, तो हर सब्जेक्ट में से फिफ्टीन फिफ्टीन एमसीक्यूज़ इंक्लूडेड होंगे। एनाटॉमी से भी फिफ्टीन, फिजियोलॉजी से भी, माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री से फिफ्टीन एमसीक्यूज़ इंक्लूडेड हैं। और अगर शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस की बात करें तो हर सब्जेक्ट से तीन शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं, थ्री। तो तीन एनाटॉमी से, तीन फिजियोलॉजी से, तीन माइक्रोबायोलॉजी से और तीन बायोकेमिस्ट्री से। और हर शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन जैसा पहले आपको बताया पाँच नंबर का होगा।
अच्छा जी, तो पंद्रह, पंद्रह तीस, पंद्रह पैंतालीस और पंद्रह साठ, साठ नंबर के एम सी क्यूज़ हो गए और तीन तीन ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़र सिक्सटी, तो सिक्सटी मार्क्स के शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस। टोटल आपका पेपर वन हो गया वन ट्वेंटी मार्क्स का। नेक्स्ट आते हैं जी पेपर टू की जानिब। पेपर टू की बात करें तो पेपर टू में फार्माकोग्नोजी और फार्मास्यूटिक्स वन इंक्लूडेड है। फार्माकोग्नोजी में से थर्टी एम सी क्यूज़ होंगे और छः शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस हैं। और फार्मास्यूटिक्स वन की बात कर लें तो इसमें से भी थर्टी एम सी क्यूज़ हैं और सिक्स शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस हैं। तो ये भी पेपर उसी तरह से एक सौ बीस नंबरों का होगा, साठ एम सी क्यूज़ हो जाएंगे, तीस तीस दोनों में से, और बारह शॉर्ट ऐसे क्वेश्चंस होंगे, छः छः दोनों में से, और हर शॉर्ट ऐसे क्वेश्चन पाँच नंबर का होगा। तो इस तरह से आपके पेपर वन के भी जो है वन ट्वेंटी मार्क्स बनते हैं, पेपर टू के भी वन ट्वेंटी मार्क्स बनते हैं। अब आपको पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, तो पासिंग क्राइटेरिया की बात करें तो fifty percent marks in each exam, हर एग्जाम में आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेना ज़रूरी है। पेपर वन में भी आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, यानी एक सौ बीस नंबरों का पेपर है तो साठ नंबरों वाला स्टूडेंट पास होगा। तो आपने साठ नंबर लेने हैं किसी भी तरह से पास होना है अगर आपने तो। इसी तरह से पेपर टू में से भी पास होने के लिए आपको साठ नंबर रिक्वायर्ड हैं। तो ये था जी थ्योरी के पेपरों का इंट्रोडक्शन और उनका पैटर्न दो हज़ार तेईस के मुताबिक। अब हम आते हैं जी प्रैक्टिकल्स के लिए। तो प्रैक्टिकल्स की बात करें, पार्ट वन के अंदर फर्स्ट ईयर के अंदर आपके चार प्रैक्टिकल्स इंक्लूडेड हैं, जिनमें एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का एक प्रैक्टिकल होगा, एक माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री का होगा, एक फार्मास्यूटिक्स वन का और एक फार्माकोग्नोजी का। तो अगर एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के प्रैक्टिकल की बात कर लें, अच्छा हाँ, हर प्रैक्टिकल जो है आपका सौ नंबरों का होगा, हंड्रेड मार्क्स का, और इसमें से आपके फिफ्टीन मार्क्स जो हैं वो नोटबुक के दिए जाएंगे। आपकी जो प्रैक्टिकल नोटबुक आप लोग बनाएंगे उसके आपको फिफ्टीन मार्क्स दिए जाएंगे चेक होने के बाद। और उसके बाद थर्टी फाइव मार्क्स जो हैं आपका रिटन एग्ज़ाम होगा। जैसे आप प्रैक्टिकल देने जाते हैं तो सबसे पहले आपसे रिटन एग्ज़ाम लिया जाएगा, जिसमें आपको दो प्रैक्टिकल्स लिखने के लिए दिए जाएंगे, साथ में उनका थोड़ा बहुत सिग्निफिकेंस, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस पूछी जा सकती है। जैसा कि अभी मैं बात करूं कि एनाटॉमी और फिजियोलो-, फिजियोलॉजी का आपका एक प्रैक्टिकल है डिटर्मिनेशन ऑफ ब्लीडिंग टाइम, तो ब्लीडिंग टाइम के ऊपर नोट आ सकता है, और साथ में जो है कोई छोटी सी डेफिनेशन आ सकती है कि what do you mean by bleeding time, या what is the clinical significance of bleeding time, और why do we determine bleeding time of the patient. तो इस तरह से एक दो छोटे से क्वेश्चन, तो टोटल आपको दो प्रैक्टिकल्स दिए जाएंगे और एक प्रैक्टिकल हो सकता है पंद्रह नंबर का हो और एक प्रैक्टिकल बीस नंबर का हो, तो टोटल पैंतीस नंबर का आपको रिटन एग्जाम देना होगा सबसे पहले। उसके बाद जनाब आपके 15 मार्क्स हो गए। नोटबुक से जब ये एक्सटर्नल आपको अवार्ड करेगा और लास्ट में जो है 50 मार्क्स का आपका वाइवा होगा। तो वाइवा में मोस्ट प्रोबेबली आप जो प्रैक्टिकल परफॉर्म करके आते हैं उसी प्रैक्टिकल से ही वाइवा लिया जाता है। जैसे कि अभी मिसाल दी ब्लीडिंग टाइम के मुतालिक, तो एक्सटर्नल आपसे पूछ सकता है ब्लीडिंग टाइम क्या होता है, ब्लीडिंग टाइम हम क्यों मेज़र करते हैं, ब्लीडिंग टाइम कैसे मेज़र करते हैं, हम कौन सा मेथड यूज़ करते हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि मोस्ट कॉमन मेथड जो है ब्लीडिंग टाइम को मेज़र करने का वो ड्यूक्स मेथड है, जिसमें हम ब्लीडिंग टाइम को मेज़र डिटरमिन करते होते हैं। तो जी 50 नंबर का वाइवा, 35 नंबर का रिटन एग्जाम, 15 नंबर की नोटबुक, तो टोटल आपके 100 नंबर हो गए प्रैक्टिकल के। इसमें भी उसी तरह से आपको पास होने के लिए 50% मार्क्स चाहिए हर प्रैक्टिकल में। 100 नंबर का एनाटॉमी फिजियोलॉजी का है तो इसमें से भी 50, माइक्रोबायोलॉजी बायोकेमिस्ट्री में से भी 50, फार्मास्यूटिक्स 1 में से भी 50 और फार्माकोग्नोजी में से भी आपको 50 नंबर लेने हैं पास होने के लिए। अच्छा जी, तो ये था जी आपका paperpattern2023 के मुताबिक प्रैक्टिकल्स का फार्मेसी टेक्नीशियन पार्ट 1 के। इसमें एक और मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, क्वेश्चन है जो आता है कि जनाब अगर कोई स्टूडेंट जो है खुदा न खास्ता खुदा न खास्ता किसी एक प्रैक्टिकल के अंदर उसको सप्ली आ जाती है, वो फेल हो जाता है और साथ उसका थ्योरी के तमाम पेपर जो है एनाटॉमी और फिजियोलॉजी वाला पास है और इधर से एनाटॉमी फिजियोलॉजी की उसे सप्ली आ गई है, तो क्या उसे थ्योरी का पेपर भी दोबारा देना पड़ेगा? तो नहीं जनाब, ऐसा नहीं होगा। प्रैक्टिकल का पेपर उसे दोबारा रिपीट करना होगा और थ्योरी का पेपर जो है उसे दोबारा नहीं देना होगा। ये तमाम प्रैक्टिकल्स के साथ होगा, लेकिन हर प्रैक्टिकल को पास करने के लिए आपको 50 नंबर लेना ज़रूरी है। तो ये था जी हमारा आज का सेशन फार्मेसी टेक्नीशियन या bcategory का paperpattern2023 के मुताबिक। इंशाअल्लाह मिलते हैं अपनी अगली वीडियो तक, तब तक सब लोग अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।